हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with आकांक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम संचार के क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि mahilasupervisor में एक प्रबंधन के टॉपिक के अंतर्गत एक सब टॉपिक है संचार, जिसको कम्युनिकेशन या संप्रेषण भी बोला जाता है, उसी से संबंधित क्वेश्चन हम ये करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। न्यू है चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये हमारी ए सीरीज़ का चौंतीसवां भाग है, इसके पहले के भाग नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा, सारे ही बहुत महत्वपूर्ण हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, संचार या संप्रेषण का टेलीफोनिक मॉडल किसने दिया? टेलीफोन मॉडल मतलब उन, आप कैसे अपनी बात दूसरे तक पहुंचा सकते हैं, है ना। तो हर अलग-अलग मॉडल दिए हैं अलग-अलग लोगों ने। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो टेलीफोन मॉडल है वो किसने दिया था, कि टेलीफोन के द्वारा आप, टेलीफोन क्या होता है, डबल द्वैत संचार होता है। द्वैत संचार से मतलब आप अपनी बात भी उधर पहुंचा सकते हैं, वहाँ वाला भी आप तक अपनी बात पहुंचा सकता है। तो संचार का जो टेलीफोन मॉडल है वो दिया था सैनन और वीवर ने। किसने दिया था? सैनन और वीवर ने संचार का टेलीफोन मॉडल दिया था। और ये कब दिया था? उन्नीस सौ उनचास में। संचार का टेलीफोन मॉडल किसने दिया? संचार का टेलीफोन मॉडल जो था वो सैनन और बीवर ने दिया। कब दिया? उन्नीस सौ उनचास में दिया। इस जो ये वाला जो मॉडल है इसमें एक बाधा है। इस मॉडल में हर, हर संचार की एक बाधा होती है, हर प्रकार की कोई ना कोई इसमें प्रॉब्लम, हर चीज़ में समस्या तो होती ही है। ऐसे ही टेलीफोनिक मॉडल में एक समस्या थी, उस समस्या का नाम है शोर। क्या है? शोर। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि संचार का जो टेलीफोनिक मॉडल है उसमें बाधा क्या है, तो उसमें बाधा है शोर। कब आया? उन्नीस सौ उनचास में। किसने दिया? सीनन एवं बीवर ने। सीनन एवं बीवर मॉडल को टेलीफोन मॉडल कहते हैं। सीनन एवं बीवर मॉडल को टेलीफोन मॉडल कहते हैं। इसके अलावा एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो संचार होते हैं इसके कार्य कितने होते हैं? संचार के चार कार्य होते हैं। संचार के कार्य कितने होते हैं? संचार के चार कार्य होते हैं। आपसे पूछे संचार के तत्व कितने होते हैं? संचार के पांच तत्व होते हैं। संचार के तत्व कितने होते हैं? तो संचार के पांच तत्व होते हैं। पांच हो गए तत्व और चार हो गए इसके कार्य। किसने और टेलीफोन मॉडल किसने दिया? सीनन एवं बीवर ने दिया उन्नीस सौ उनचास में। जो संचार के पांच तत्व होते हैं उसमें होता है एक सूचनादाता, मतलब एक सेंडर होता है जो अपनी बात बात को कहता है। जैसे कि मैं आपको अपनी बात कह रही हूँ तो मैं सेंडर हूँ। ये ये जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ ना, ये पूरा एक मैसेज रहेगा, मतलब ये एक सूचना रहेगी। माध्यम क्या रहेगा? यूट्यूब। ये तीसरा तत्व होता है माध्यम, तो तीसरा यूट्यूब रहेगा। चौथा रहेगा आप लोगों तक पहुँच रहा है तो आप रिसीवर रहेंगे। आपने मुझे कमेंट में मैसेज किया कि मैम आपने वीडियो अच्छा बनाया या आपने वीडियो बुरा बनाया, तो वो मेरा फीडबैक रहेगा। इस प्रकार से संचार के टोटल पांच तत्व होते हैं, याद रखिएगा। संचार के तत्व कितने होते हैं? संचार के पांच तत्व होते हैं, चार कार्य होते हैं। टेलीफोन मॉडल किसने दिया? सीनन एवं बीवर ने दिया। कब दिया? उन्नीस सौ में दिया। टेलीफोन मॉडल में मेन बाधा क्या होती है? शोर मेन बाधा होती है। ये सारे फैक्ट इसके याद रखिएगा। उन्नीस सौ उनचास में शोर बाधा रहती है और सेनन एवं बीवर ने दिया। अगला है संचार का शाब्दिक मॉडल किसने दिया? शाब्दिक मॉडल मतलब जो संचार को आप शब्दों द्वारा ही सबसे अच्छे से बता सकते हो, ये किसने बताया था? तो संचार का जो शाब्दिक मॉडल दिया था वो दिया था लॉसवेल ने। संचार का शाब्दिक मॉडल किसने दिया? संचार का जो शाब्दिक मॉडल है, एक सेकेंड। अगला क्वेश्चन है संचार का शाब्दिक मॉडल किसने दिया? मतलब संचार को शब्दों द्वारा भी आप बता सकते हैं, भेज सकते हैं, अपनी बात शब्दों द्वारा भी कह सकते हैं। सबसे ज़्यादा जो संचार प्रयोग होता है, मौखिक संचार जो होता है, सबसे ज़्यादा संचार मौखिक संचार द्वारा ही होता है। पूरे टोटल जितना भी संचार होता है उसका सत्तर प्रतिशत संचार संचार जो होता है वो मौखिक संचार होता है। एक फ्रेडरिक करके एक वैज्ञानिक थे, एक फ्रेडरिक करके उनका नाम था, उन्होंने बोला है कि लगभग ज़िंदगी का, टोटल ज़िंदगी का लगभग तीन चौथाई भाग व्यक्ति का संचार में ही चला जाता है। उन्होंने बोला क्या है कि व्यक्ति के जीवन का लगभग तीन चौथाई भाग संचार में ही निकल जाता है, मतलब एक दूसरे से बात करने में, किसी को कुछ बोलने में, इसमें ही चला जाता है। व्यक्ति के जीवन का तीस तीन चौथाई भाग इसी में ही चला जाता है। तो ये एक फ्रेडरिक करके एक मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने ये बोला है, तो ये बात याद रखिएगा। फ्रेड लुथांस उनका नाम था, फ्रेड लुथांस, एक फ्रेड लुथांस करके एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने बोला है कि व्यक्ति के जीवन का तीन चौथाई भाग संचार में ही चला जाता है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसने कहा कि व्यक्ति का जीवन का इतना भाग संचार में चला जाता है, तीन चौथाई भाग, तो फ्रेड लुथांस ने बोला था। संचार का शाब्दिक मॉडल जो है वो किसने दिया था? लॉसवेल ने दिया। और इन्होंने ये मॉडल कब दिया था? संचार का जो शाब्दिक मॉडल है वो उन्नीस सौ अड़तालीस में लॉसवेल ने दिया था। किसने दिया था? उन्नीस सौ अड़तालीस में संचार का शाब्दिक मॉडल लॉसवेल ने दिया था। ये याद रखना है, किसने दिया था? लॉसवेल ने दिया है संचार का शाब्दिक मॉडल। इनका पूरा नाम डी लॉसवेल है। ये आपको इम्पोर्टेंट है, याद रखना। ये वाला क्वेश्चन पूछा जा सकता है। टेलीफोनिक मॉडल सीनन एवं बीवर ने दिया और शाब्दिक मॉडल किसने दिया? लॉसवेल ने। सीनन एवं बीवर में कौन सा दिया है? टेलीफोनिक मॉडल दिया है। इसके अलावा पिफनर, पिफनर ने क्या कहा है? संचार को प्रबंध का हृदय कहा है। पिफनर ने संचार को प्रबंध का हृदय कहा है, ये भी याद रखना। ये पूछ सकते हैं कि प्रबंध का हृदय, संचार को प्रबंध का हृदय किसने कहा था? तो पिफनर ने संचार को प्रबंध का हृदय कहा था। किसने कहा था? पिफनर ने। पिफनर ने संचार को प्रबंध का हृदय कहा। ये बहुत महत्वपूर्ण है ना, ये भी पूछा जा सकता है, तो ये फैक्ट भी याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन है, किसने संचार को अनवरत चलने वाली क्रिया कहा है? कौन सा ऐसा मॉडल है जो संचार को अनवरत चलने वाली प्रक्रिया मानता है, जिसने कहा है कि जो संचार है वो अनवरत चलता रहता है, मतलब कभी बंद नहीं होता है, हम अपनी बात दूसरे तक पहुंचाते ही रहते हैं, हम कभी भी चुप ही नहीं होते हैं, अनवरत चलने वाली प्रक्रिया है, ये कहा है ऑसगुड मॉडल ने। कौन सा मॉडल कहता है कि संचार अनवरत चलने वाली प्रक्रिया है? ऑसगुड मॉडल ये कहता है। ये जो मॉडल आया था वो ये उन्नीस सौ चौवन में आया था। ऑसगुड ऑसगुड जो मॉडल आया था कब आया था? उन्नीस सौ चौवन में आया था। और इसने क्या बोला है कि संचार अनवरत क्रिया है। इसके अलावा ये ऑसगुड मॉडल एक और बात बोलता है, इसमें अंतर्व्यक्तिक संबंध मेन होते हैं। अंतर्व्यक्तिक संबंध, इसका मतलब ये होता है कि व्यक्ति व्यक्ति जो अंदर से अपने बारे में सोचता है, अपनी खुद से अंदर चिंतन करता है, व्यक्ति की अपनी खुद से बात, स्वयं से बात, मतलब अंतर्व्यक्तिक संबंध मेन होते हैं। तो अंतर्व्यक्तिक जो संबंध होते हैं वो ये ऑसगुड मॉडल उसको महत्वपूर्ण मानता है। उसने बोला है कि अंतर्व्यक्ति, जितना व्यक्ति अपने अंदर से बातचीत करेगा, खुद से कॉन्फिडेंट लाएगा, खुद से ही लड़ेगा, वो अप, अपनी बात दूसरे से ज़्यादा अच्छे से कह पाएगा। मतलब जब तक वो खुद से अच्छे से बात नहीं कर पाएगा ना, वो दूसरे से अच्छे से बात नहीं कर पाएगा, ऐसा बोलता है ये ऑसगुड मॉडल। तो ऑसगुड मॉडल और क्या बोलता है? संचार अनवरत क्रिया, क्योंकि व्यक्ति अपने आप से तो बात करता ही है ना पूरे समय। जब व्यक्ति अकेला होता है तब भी वह किसी से बात कर रहा होता है तब भी वो अपने ही अंदर से सोच के ही बात करता है। तो व्यक्ति अपने से खुद से बात तो पूरे समय ही करता रहता है, वो जीवन भर जब तक उसका जीवन रहता है वो करता ही रहता है, है ना। तो संचार एक अनवरत चलने वाली प्रक्रिया है। कौन कहता है? ऑसगुड मॉडल कहता है। ऑसगुड मॉडल कब आया था? उन्नीस सौ चौवन में आया था। इस मॉडल ने क्या बताया है? इसने अंतर्व्यक्तिक संबंध विशेष रहते हैं, इस मॉडल ने बताया है। क्या बताया है? इसमें अंतर्व्यक्तिक संबंध जो होते हैं वो विशेष होते हैं। अगला है, कौन अंतर्व्यक्तिक संचार की विशेषता है? अंतर्व्यक्तिक मैंने अभी बताया था, अंतर्व्यक्तिक संचार मतलब अपना खुद से बात करना। तो इनमें से कौन ऐसा है जो अंतर्व्यक्तिक संचार की विशेषता है? ये भागीदारी के अनुकूल है, यह फोकस्ड और अनफोकस्ड दोनों है, यह दार्शनिक है, यह रूपक है। तो इसका आंसर होगा ये फोकस्ड भी है और अनफोकस्ड भी है। अंतर्व्यक्तिक संचार की एक मुख्य विशेषता ये होती है कि ये फोकस्ड भी होता है और अनफोकस्ड भी होता है, मतलब किसी चीज़ों पर फोकस भी करता है और हो सकता है वो नहीं भी करता, कुछ भी सोच सकता है, किसी भी चीज़ के बारे में फोकस करके भी सोच सकता है, नहीं भी सोच सकता है, फोकस कुछ भी सोचता रहता है, मतलब किसी भी प्रकार से हो सकता है, फोकस्ड भी हो सकता है और अनफोकस्ड भी हो सकता है।
अगला क्वेश्चन है, यातायात का जो संचार होता है वो कैसा होता है? औपचारिक, अनौपचारिक, प्रगतिशील या सेमियोटिक्स। यातायात जो संचार होते हैं उसमें जो प्रदर्शित होता है, जो आपको संचार यातायात में आपको यहाँ जाना है वहाँ जाना है, आप प्रतीकों द्वारा चित्रों द्वारा उनको समझते हैं। तो यातायात का जो संचार होता है वो सेमियोटिक्स होता है। याद रखो सेमियोटिक क्या होता है, तो सेमियोटिक मतलब होता है प्रतीकों द्वारा, चित्रों द्वारा, नंबरों द्वारा आपकी दिशा निर्धारित होना, आप तक दूसरे की बात पहुंचना। आपको कोई बात चित्रों द्वारा समझ में आ रही है, आपको कोई बात प्रतीकों द्वारा समझ में आ रही है, तो वो जो लक्षण रहेगा वो सेमियोटिक्स रहेगा। कौन सा रहेगा? सेमियोटिक्स रहेगा, प्रतीकों द्वारा कोई चीज़ को समझना। अगला है, संचार में संकेत की तुरंतता स्वयं की डैश पर निर्भर करती है। आर्थिक प्राथमिकता, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, शारीरिक योग्यता या सामाजिक उपेक्षा अपेक्षा। देखो जैसे कि कोई संकेत आपको मिल रहा है और आप उसको समझने में आपकी कितनी कितने जल्दी आप उसको समझ सकते हैं, ये आपकी पृष्ठभूमि पर निर्भर करेगा, आपकी सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर निर्भर करेगा कि आप उस चीज़ को कितना अच्छे से समझ सक रहे हैं। तो संचार में जो संकेत की तुरंतता है वो उसकी किस पर निर्भर करती है? सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर निर्भर करती है। अगर वो संकेत को उस उसी की संस्कृति का है, जैसे कि कोई विदेश की कोई चीज़ आ जाए और आपके सामने रख दे तो आप नहीं समझ पाओगे, वही इंडियन कोई कल्चर आ जाए तो आप तुरंत समझ जाओगे। उस पर ही अगर आपके क्षेत्र का आ जाए, जैसे कि आप सपोज करो कि आप बालाघाट के रहने वाले हैं और बालाघाटी कोई चीज़ आपके सामने आ जाए, है ना, तो आप बहुत अच्छे से समझ जाओगे। भोपाल के रहने वाले हैं, भोपाली कोई चीज़ आ जाए तो बहुत अच्छे से आप समझ जाओ। मतलब आपके आसपास के कल्चर की कोई चीज़ आएगी, भले वो चित्रों द्वारा आए, संकेत द्वारा आए, तुरंत समझ जाओगे, भाषा को आप तुरंत समझ जाओगे। लेकिन बाहर की कोई चीज़ को आपको समझने में समय लगेगा। यहाँ तुरंतता की बात कर रही है कि आप संचार में संकेत की तुरंतता को कैसे समझ सकते हो, किस पर निर्भर करती है, तो ये सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर निर्भर करती है। जितनी अच्छी जैसी सांस्कृतिक पृष्ठभूमि होगी उतना ही आप अच्छे से समझ पाएंगे। फ्रेंड्स, akanksha उन्नीस सौ सत्तावन ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है। अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको बहुत सारा करंट डाटा मिल जाएगा। सक्षम पोषण 2.0 की जो योजनाएं आई हैं, जो बदलाव हुए हैं अभी, वो वहाँ पर रिपोर्ट मिल जाएगी। आईसीएमआर रिपोर्ट मैंने वहाँ पे डाल दी है बहुत सारी, वो वहाँ पे आपको मिल जाएगी। डेली आपको एमसीक्यू मिलेंगे, बहुत सारे एडवांस लेवल के एमसीक्यू आपको वहाँ पे मिलेंगे। सो वो वहाँ पे सर्च करना बहुत सरल है, तो इसलिए मैंने वहाँ पर भी निःशुल्क वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया है, तो आप लोग उसको फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। सबसे पहले वीडियो पॉज करिए, गूगल पर जाइए, akanksha उन्नीस सौ सत्तावन सर्च कीजिए और मुझे फॉलो कर लीजिए। वहाँ पे आपको बहुत सारा मैसेज मिल, बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। और अगर आप मुझे, मैं मिल जाऊँ आपको तो मुझे मैसेज भी कीजिएगा ताकि मैं समझ पाऊँ किसने मुझे फॉलो किया है ना। akanksha उन्नीस सौ सत्तावन कमेंट बॉक्स में भी मैं इंस्टाग्राम की आपको लिंक दे दूंगी, तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ में आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकती हैं, व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये मेरा नंबर है, इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करके हमारा जो आप अगर हमारे नोट्स लेना चाहते हैं, नोट्स घर पर मंगाना चाहते हैं तो भी आपको इसी नंबर पर व्हाट्सएप करना है। अगर आप हमारा ऑनलाइन ग्रुप लेना चाहते हैं, डेली टेस्ट लेना चाहते हैं, डेली टेस्ट देना चाहते हैं टॉपिक वाइज, तो भी आपको जो इसी नंबर पर व्हाट्सएप करना है। टेलीग्राम लिंक भी आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये मेरा पूरा फ्रेंड्स महिला सुपरवाइज़र की पूरी सेवन बुकलेट है। अगर आप ऑफलाइन मंगवाना चाहते हैं अपने घर पर तो ये पूरी सेवन बुकलेट आपको दी जाती हैं, और जिसमें कि पांच थ्योरी बुकलेट रहती हैं, एक एमसीक्यू रहती है और एक वन लाइनर रहती है। इसका चार्ज चौदह सौ निन्यानवे है। जो भी मंगवाना चाहते हैं मंगवा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, संप्रेषण के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? संप्रेषण के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? संप्रेषण अर्थ सदैव अस्पष्ट होते हैं, मतलब संप्रेषण के जो अर्थ होता है वो हमेशा अस्पष्ट होता है। ये तो बिल्कुल गलत है। अगर मेरी बात आप तक पहुंचेगी और वो अस्पष्ट ही नहीं हो तो कैसे सं, सं, संचार जो होगा ना वो तो असफल हो जाएगा। तो ये बात तो पूरी तरह गलत है। शब्द अवधारणाओं के प्रतीक होते हैं, ये बिल्कुल सही है कि जो भी शब्द होते हैं वो अवधारणाओं के, कोई भी चीज़, कोई भी शब्द जो बोल रहे हैं वो किसी न किसी बात को लेकर ही बोला जाता है, तो बी आपका सही हो जाएगा। अंकित एक अस्पष्ट हो सकते हैं। अंकित शब्द जो होते हैं, शब्द मतलब देखने वाले जो शब्द होते हैं, हो सकता है कि वो आपको कभी-कभी ब्लर हो जाए, कभी-कभी दिखे नहीं, तो वो अस्पष्ट हो सकते हैं, तो सी सही है। डी, डी है प्रतीक सामान्यतः किसी समूह के अंतर्गत समझे जाते हैं, ये भी सही है। कोई भी प्रतीक बनाएंगे, जैसे कि मैं बना दूँ, ये इस प्रकार का साइन बना दूँ, तो इसको आप कोई भी समझ सकते हो कि जितने भी मेडिकल हैं या इस प्रकार का साइन बनाते हैं, तो ये एक समूह, एक संस्था का प्रतीक होता है। मेरा जैसे G.k विद आकांक्षा का लोगो है, तो ये मेरी एक संस्था का लोगो है, तो ये किस प्रतीक जो होते हैं ना किसी समूह को प्रदर्शित करते हैं। अगला है संप्रेषण में अर्थ साझा करना संभव नहीं है, ये बिल्कुल गलत है क्योंकि संप्रेषण में तो हम अर्थ को साझा कर सकते हैं। तो पहला और जो, जो पांचवा वाला है वो गलत हो जाएगा, बाकी बी सी और डी सही हो जाएंगे। तो यहाँ पे बी सी डी वाला जो ऑप्शन होगा वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पीपीपी डेटा कम्युनिकेशन के संबंध में फुल फॉर्म क्या होता है पीपीपी का? तो पीपी का होता है point to point protocol. PPP का फुल फॉर्म क्या होता है? पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल होता है और ये एक डाटा लिंक प्रोटोकॉल होता है। आप एक डाटा से आप दूसरे लिंक तक पहुंच सकते हैं, तो ये डाटा लिंक प्रोटोकॉल एक डाटा को दूसरे से जोड़ता है। दो नेटवर्क या दो बिंदुओं के बीच संबंध स्थापित करने में इसका उपयोग किया जाता है। इसमें बिंदु नोड्स भी हो सकते हैं, कंप्यूटर भी हो सकते हैं, होस्ट भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं। तो क्या होता है इसका full form? Point to point protocol होता है। अगला है कौन मूल रूप से एक त्वरित संदेश वाहक है जो जल्दी से संदेश प्रदान करता है। फेसबुक त्वरित, आपको त्वरित जवाब फेसबुक पर नहीं मिल सकता, व्यक्ति फेसबुक पर जाएगा, आपका देखेगा, उसके बाद कमेंट करेगा। ऐसे ही इंस्टाग्राम का है, ऐसे ही ट्विटर का है, लेकिन व्हाट्सएप एक त्वरित संदेश वाहक है। आपने जैसे ही व्हाट्सएप करेंगे तो तुरंत आपको एक जवाब मिल जाए। कोई ऑनलाइन बैठा हो, कुछ कुछ लोग होते हैं पूरे टाइम ऑनलाइन रहते हैं, उनको कुछ दूसरा काम तो होता नहीं है, तो जैसे ही आप मैसेज करोगे वो तुरंत आपका रिप्लाई कर देंगे, तो वो होता है त्वरित संदेश वाहक। तो वो कौन सा होता है?
व्हाट्सएप होता है और इस, इसको इंस्टेंट मैसेज तकनीक बोलते हैं या I am तकनीक बोलते हैं। I am तकनीक का मतलब क्या होता है? इंस्टेंट मैसेज तकनीक। इंस्टेंट मतलब क्या होता है? तुरंत, तुरंत मैसेज, तुरंत जवाब वाली तकनीक। ये रियल टाइम टेक्स्ट ट्रांसमिशन की अनुमति देती है। अगला क्वेश्चन है जीपीआरएस क्या है? तार संचार सेवा, कंप्यूटर प्रोग्राम, सेलफोन डिवाइस या तार रहित संचार। तो ये तार रहित संचार है और एक सेल्यूलर डिवाइस है, सेल्यूलर, सेलफोन नहीं है, सेल्यूलर डिवाइस है जीपीआरएस। और क्या है ये? तार रहित संचार है। क्या है? तार रहित संचार है। इसमें ये इंटरनेट की दिशा में एक तीसरी पीढ़ी का कदम है। इंटरनेट में जब हम तीसरी पीढ़ी में पहुंच सकते हैं, पूछ सकते हैं जो जीपीआरएस है वो कौन सी पीढ़ी में आता है, तो जीपीआरएस तीसरी पीढ़ी का एक कनेक्टर है। इसका जो फुल फॉर्म होता है जीपीआरएस का फुल फॉर्म क्या होता है? जी से होता है जनरल, जी से होता है जनरल, पी से होता है पैकेट, पी से होता है पैकेट, आर से होता है रेडियो और एस से होता है service. General packet radio service GPRS का फुल फॉर्म होता है। और ये एक पैकेट स्विचिंग संचार प्रोटोकॉल है। इसको जीएसएम आईपी के रूप में भी जाना जाता है कि इस मोबाइल में जो होता है ना, ये जीएसएम आईपी के रूप में भी इसको जानते हैं। तो ये क्या है? एक तार रहित संचार ये होता है। अगला है संप्रेषण में अंतर्वस्तु निस्यंदक या कंटेंट फिल्टर को इस रूप में जानते हैं। अब कोई कंटेंट आपका डला हुआ है, उसको आपको बहुत अच्छे से प्रदर्शित करना है, तो उसको क्या बोलोगे? मॉनिटर बोलोगे? बिल्कुल नहीं बोलोगे। फॉरमैन बोलोगे? बिल्कुल नहीं बोलोगे। सामग्री रक्षक बोलोगे? बिल्कुल नहीं। गेट कीपर बोला जाता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आया है 2017 के सुपरवाइज़र के एग्जाम में। संप्रेषण में अंतर्वस्तु निस्यंदक या कंटेंट कंटेंट फिल्टर्स को किस नाम से जानते हैं? तो कंटेंट फिल्टर्स को गेट कीपर या द्वार रक्षक के नाम से भी जानते हैं। कंटेंट फिल्टर को किस नाम से बोलते हैं? तो कंटेंट फिल्टर को गेट कीपर या द्वार रक्षक के नाम से भी जाना जाता है। किन्हें नेट सिद्धांतवादी कहा जाता है? <clears throat> देखो, नेट सिद्धांतवादी क्या होते हैं? ऐसे बार ऐसे लोग होते हैं जो इंटरनेट के बारे में यूटोपियन दृष्टिकोण होता है। यूटोपियन दृष्टिकोण मतलब क्या होता है? एक धारणा होती है कि इसके इस इस इंटरनेट के द्वारा आप कुछ भी कर सकते हो, दुनिया की कोई भी समस्या हो, चाहे वो गरीबी हो, चाहे बेरोजगारी हो, हर कुछ को आप नेट द्वारा, इंटरनेट द्वारा हटा सकते हो। ऐसे कुछ नेट सिद्धांत वाली हैं, वो ये सोचते हैं कि कुछ ना हो, अकेले इंटरनेट दे दो, इंटरनेट द्वारा हम सब कुछ मिटा सकते हैं। लेकिन ये लोग कुछ आलोचनात्मक दृष्टिकोण भी रखते हैं। उनका उनका मानना है ये भी है कि इंटरनेट का उपयोग आजकल गलत सूचना को, किसी को भद्र गाली वाली देने भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन ये ये भी मानते हैं कि इसका उपयोग दुनिया की सारी समस्याओं को हल करने में किया जा सकता है। इंटरनेट अगर किसी के पास है तो सब कुछ हल कर सकते हैं। तो ये कौन से प्रतिपादक हैं? तो ये हैं अल्गोरे, निकोलस नेग्रोपांट और मैनुअल कैस्टेल्स। ये तीन ऐसे वैज्ञानिक हैं जिनको हम नेट सिद्धांतवादी कहा जाता है, जबकि हेरल्ड इनिस और मार्शल मैकलुहन को नहीं कहा जाता। नीचे के जो तीन हैं, अल्गोरे, निकोलस नेग्रोपांट और मैन्यू कैस्टेल्स को कहा जाता है। सी डी ई इसका आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सी डी ई इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आपके मतानुसार कक्षा का संप्रेषण कैसा होना चाहिए? कठिन, सामान्य, रोचक या प्रभावी? तो कक्षा का संप्रेषण, संप्रेषण मतलब अपनी बात दूसरे तक पहुंचाना। टीचर अपनी बात बच्चों तक पहुंचाएगा, तो टीचर को अपनी बात पहुंचाने के लिए किस कैसा संप्रेषण यूज़ करना चाहिए? तो उसको प्रभावी संप्रेषण यूज़ करना चाहिए। मतलब जितना ज़्यादा अच्छे से वो अपनी बात कक्षा में बच्चों तक पहुंचाए उतना ज़्यादा अच्छा है। तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? प्रभावी हो जाएगा। अगला है टेलीविज़न प्रसारण किसका उदाहरण है? देखो टेलीविज़न प्रसारण जो है, देखो अलग-अलग प्रकार के होते हैं। एक होता है सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन। सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन क्या होता है? आपने अपनी बात तो दूसरों तक पहुंचा दी, लेकिन दूसरा तक आप टीवी में अमिताभ बच्चन का केबीसी देख रहे हैं या कोई भी दूसरी मूवी देख रहे हैं, कोई मूवी आ रही है, जैसे कि आज मैदान मूवी आ रही थी उसमें अजय देवगन की। अब अजय देवगन वहाँ पे अपन उसको देख पा रहे हैं, अपन उसकी बात सुन पा रहे हैं, लेकिन अपन को अजय देवगन को कहना है यहीं से कि यार तुमने बहुत अच्छा काम किया है, तो अजय देवगन अपनी बात नहीं सुन पाएगा। तो अब वो अपनी बात अपन उसकी बात सुन पा रहे हैं, वो अपनी बात नहीं सुन पा रहा, उसको अपन सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन कहते हैं। हाफ डुप्लेक्स का मतलब होता है कि आप अपनी बात कह रहे हैं, सामने वाला सुन रहा है, लेकिन आप वो अपनी बात आप तक नहीं पहुंचा पा रहा। फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन जैसे कि मोबाइल है, आप भी अपनी बात कह पा रहे हैं और वो सामने वाला भी अपनी बात कह पा रहा है और दोनों एक दूसरे की बात सुन पा रहे हैं, तो वो क्या होता है, वो फुल डुप्लेक्स होता है। टेलीविज़न प्रसारण कौन सा है? सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन का उदाहरण है। आप तो अपनी बात कह देते हो, सामने वाला ना आप, आप तो उसकी बात सुन लेते हो, आपकी बात वो ना सुन सकता है ना समझ सकता है। संचार में संकेत की तुरंतता स्वयं की किस पर निर्भर, अभी मैंने करवा दिया है, ये सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किस प्रकार के संचार में डेटा को सर्वर से क्लाइंट तक बिना क्लाइंट के अनुरोध के भेजा जाता है? डेटा को सर्वर से क्लाइंट तक, एक डाटा है उसको सर्वर से आपको क्लाइंट तक भेजा जाना है और बिना क्लाइंट के अनुरोध के, मतलब क्लाइंट को पता ही नहीं है कि वो आपको डाटा आपको मिलने वाला है और अचानक से वो आपके पास आ जाता है, तो उस तकनीक को क्या बोलते हैं? उसको पुश तकनीक बोलते हैं। कौन सी बोलते हैं? पुश तकनीक बोलते हैं। इसके बारे में हम पढ़ भी लेते हैं। और ये पुल तकनीक क्या होती है? जब अनुरोध द्वारा भेजा जाता है, जब अनुरोध द्वारा भेजा जाता है तो उसको पुल तकनीक बोलते हैं। और जब अनुरोध के बिना बोला भेजा जाता है, जब अनुरोध के बिना भेजा जाता है तो उसको पुश तकनीक बोलते हैं। अनुरोध के बिना पुश तकनीक और अनुरोध द्वारा पुल तकनीक, दोनों ही फैक्ट याद रखिएगा। अब इसके बारे में एक बारी अच्छे से बता देती हूँ मैं।
देखो, पुश सेवाएं क्या होती हैं? अक्सर अग्रिम रूप से व्यक्त की गई सूचना प्राथमिकताओं पर आधारित होती हैं। इसे पब्लिश सब्सक्राइब मॉडल भी कहा जाता है। याद रखना, पुश जो बिना अनुरोध पर आ जाती हैं इनको पब्लिश सब्सक्राइब मॉडल भी कहा जाता है। एक क्लाइंट सर्वर द्वारा प्रदान की गई विभिन्न सूचनाओं चैनलों के लिए सदस्यता लेता है। एक क्लाइंट सर्वर है वो अलग-अलग चैनलों की सदस्यता लेता है। जब भी उन चैनलों पर किसी पर एक नई सामग्री उपलब्ध होती है तो सर्वर उस जानकारी को क्लाइंट तक पहुंचा देता है। सिंक्रोनस कॉन्फ्रेंसिंग और इंस्टेंट मैसेजिंग पुश सेवाओं का विशिष्ट उदाहरण होता है। संदेश सेवा द्वारा प्राप्त होते ही चैट संदेश और कभी-कभी फाइलें उपयोगकर्ता को पुश कर दी जाती हैं। पुल तकनीक क्या होती है? पुल तकनीक में सर क्लाइंट खुद अनुरोध करेगा कि हमें मैसेज पहुंचाओ ना, तो क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर की संरचना करने का ये एक प्रारंभ पारंपरिक तरीका है। मतलब पुल तकनीक जो है वो पारंपरिक तरीका है, जो पुश तकनीक है वो अपारंपरिक तरीका है। पुश में अपन मांग अपन को मांगना नहीं पड़ता, ऑटोमेटिकली आ जाता है बिना अनुरोध के, और पुल तकनीक में अपन को मांगना पड़ता है सर, अनुरोध करना पड़ता है। वेब पेज का अनुरोध करने वाला जो वेब ब्राउज़र है वेब ब्राउज़र है वो पुल तकनीक का एक उदाहरण होता है। अगला है, मोबाइल फ़ोन में किस प्रकार के द्वैत संचार का उपयोग किया जाता है? तो मोबाइल फ़ोन में एक पूर्ण द्वैत संचार का उपयोग किया जाता है। पूर्ण द्वैत संचार मतलब कि आप भी अपनी बात कह पा रहे हो, सामने वाला भी अपनी बात कह पा रहा है। आप मुझसे फ़ोन पे बात करोगे, आप जो कह कहोगे वो भी मैं सुनूंगी, मैं जो कहूँगी वो भी आप सुनोगे। तो ये पूर्ण तरह से द्वैत संचार का उदाहरण है, दोनों तरफ से बातें हो रही हैं। पूर्ण द्वैत क्या होता है? दोनों स्टेशन समान समय पर डाटा संचारित और प्राप्त करते हैं, जैसे कि मोबाइल फ़ोन। सिंप्लेक्स क्या होता है? सिंप्लेक्स में संचार जो होता है वो एक ही दिशा में होता है। इसमें केवल एक डिवाइस डेटा भेजती है, दूसरा डिवाइस क्या होती है, डेटा प्राप्त करती है, उसको हम सिंप्लेक्स बोलते हैं। उदाहरण, एक सीपीयू डाटा भेजता है जबकि मॉनिटर डाटा प्राप्त करता है ना, तो ये सिंपल। अर्धद्वैत क्या होता है? दोनों स्टेशन डाटा संचारित भी कर सकते हैं व प्राप्त भी कर सकते हैं, लेकिन समान समय पर नहीं, उसको अर्धद्वैत बोलते हैं या हाफ डुप्लेक्स बोलते हैं। कि दोनों डाटा प्राप्त उस भेज रहे हैं, उसको तुम्हारा मिल रहा है, तुम्हें उसका मिल रहा है, लेकिन एक ही समय पर नहीं मिलता है, उसको हम अर्धद्वैत या हाफ डुप्लेक्स बोलते हैं, या क्या बोलते हैं, हाफ डुप्लेक्स बोलते हैं। एक डिवाइस डाटा भेजता है, दूसरा प्राप्त कर देता है। जब एक भेजता है तो दूसरा प्राप्त करता है, एक ही समय पर। ऐसा नहीं ये भेजा और ये मिला, ऐसा नहीं है। यहाँ से भेजा यहाँ पे मिला, मतलब मिलेगा और वो भेजेगा और सामने वाले को मिलेगा, इस प्रकार का है, वो होता है हाफ डुप्लेक्स। मौखिक संचार के बारे में कौन सा कथन इसमें से सत्य है? <clears throat> यह एक कानूनी सबूत के रूप में काम करता है, यह लोगों को संबोधित करने के लिए उपयुक्त नहीं है, ये लिखित संचार से अधिक विश्वसनीय है, मौखिक संचार एक प्रकार का अनौपचारिक संचार है। इसके लिए सबसे सटीक है यही कि मौखिक संचार एक प्रकार का अनौपचारिक संचार है। मतलब आप अपने मुंह से कुछ भी समझा सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो, अचानक से भी आप कुछ भी अपनी बात किसी तक पहुंचा सकते हो।
आप रास्ते से जा रहे हो, आपको किसी को अपनी बात कहना है कि हटो यार बीच में से हटो, तो अपनी बात एकदम से आप उसको नहीं हटिए जी प्लीज़ जी, ऐसे औपचारिक करने की ज़रूरत नहीं है, आप कुछ भी बोल सकते हो, ज़रूरत नहीं है कि आप औपचारिक ही करो, है ना। तो मौखिक संचार को एक प्रकार का अनौपचारिक संचार बोलते हैं। कुल संचार का सत्तर प्रतिशत यही अनौपचारिक संचार ही, सॉरी मौखिक संचार ही होता है कुल संचार का। फ्रेंड्स ये नंबर इंस्टाग्राम आईडी है मेरी, यहाँ पे अगर आपने फॉलो नहीं किया है तो फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। अगला है संचार को प्रक्रिया किसने कहा है? किसने संचार को प्रक्रिया कहा है? कौन ऐसा है जिसने संचार को कहा है कि संचार एक प्रक्रिया है? तो ये है हर्बर्ट साइमन। किसने कहा है संचार को प्रक्रिया? संचार को प्रक्रिया हर्बर्ट साइमन ने कहा है, याद रखना। संचार को प्रक्रिया किसने कहा है? हर्बर्ट साइमन ने कहा है। फ्रेंड्स अभी हर बहुत सारे जगह पर सुपरवाइज़र के कोर्सेज चल रहे हैं, सभी जगह हर आ, कोई भी टीचर होता है, हर टीचर अपना हंड्रेड परसेंट देता है स्टूडेंट के लिए। लेकिन हमारा जो कोर्स है, आप हमारे ऑनलाइन कोर्स लेते हैं या आप हमारी बुक्स घर पे मंगवाते हैं, हमारी ये खासियत है कि हम आपको एक ऑनलाइन ग्रुप प्रोवाइड कर रहे हैं जिसमें एक टेस्ट ग्रुप रहता है, एक व्हाट्सएप ग्रुप रहता है और एक टेलीग्राम पीडीएफ ग्रुप रहता है। नोट सेवन बुकलेट आपको मिल गई, वो अलग है, वो आपने अपनी पढ़ने के लिए आपने बुक मंगा ली, उनसे आपको पढ़ना है। हमारा जो ऑनलाइन ग्रुप है उसकी खासियत है कि हम डेली टेस्ट लेते हैं, डेली एक टॉपिक की पीडीएफ आपको ग्रुप में पहुंचाते हैं। वही टॉपिक, एक टॉपिक अपने आप में कंप्लीट होता है। जैसे कि संप्रेषण को लीजिए, ये संचार या कम्युनिकेशन जिसको आप बोलते हैं, संचार के जितने मॉडल होंगे, संचार के किस मॉडल को क्या कहा जाएगा, उस संचार से संबंधित कितने पूछे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, मैक्सिमम कितने क्वेश्चन बन सकते हैं, सारे प्रश्न बना के आपको दिए जाते हैं और फिर एक दिन पहले टेस्ट की पीडीएफ दी जाती है और अगले दिन उसका टेस्ट लिया जाता है। डेली रात को दस बजे और दिन में चार बजे उसका टेस्ट होता है। उसी एक ही टॉपिक का जो रात को नहीं दे पाते वो दिन में दे सकते हैं या दोनों टाइम देना चाहें तो दे सकते हैं, इसलिए कि जैसे ताकि आपकी बेस्ट से बेस्ट तैयारी हो जाए। अगर कोई कठिन टॉपिक होता है, जैसे कि ये ये वाला ये ये क्वेश्चन ही समझ लो, इसको मैंने कैसे करवाया है कि संचार को प्रक्रिया कहा है किसने? हर्बर्ट साइमन ने। संचार को प्रक्रिया किसने कहा है? हर्बर्ट साइमन ने। तो मैंने इसको ये करवाया है, हर बात की एक प्रक्रिया होती है, हर बात की एक प्रक्रिया होती है। तो हर से हो गया हर, और ये बट से हो गया बात, और ये प्रक्रिया। तो इससे ये ट्रिक द्वारा ये याद हो जाएगी, हर बात की प्रक्रिया होती है और हर्बर्ट ने ही बताया कि संचारिक प्रक्रिया होती है। अगर किसी ने कोई परिभाषा दी है तो हम उसको ट्रिक द्वारा करवाते हैं, क्योंकि इतनी द्वारा परिभाषा याद करना पॉसिबल नहीं है।
आईसीएमआर 2020-2024 ट्रिक द्वारा बाल विकास का पूरा पोर्शन हम ट्रिक द्वारा करवाएंगे, क्योंकि बहुत कठिन कठिन कुछ टॉपिक हैं, कुछ सिद्धांत बहुत कठिन है, तो हम सारा उनको ट्रिक द्वारा करवाएंगे। जितने भी अधिनियम हैं, अधिनियम की जितनी भी धाराएं हैं, पूरी धाराएं याद करना मुश्किल नहीं है, तो उनको भी हमने ट्रिक द्वारा धीरे धीरे करवा रहे हैं एक एक अधिनियम, जिसमें से तीन चार अधिनियम हमारे ग्रुप में हो चुके हैं। इसके बाद टेस्ट लेके हम फिर आठ दस दिन में उनका रिवीजन भी करवाते रहते हैं, बार बार उनको करवाता कि वो आपका टॉपिक आप भूले नहीं। व्हाट्सअप हमारा twenty four into seven update रहता है, आप हमेशा उसमें तैयारी कर सकते हो। हम हर वक्त उसमें कोई ना कोई क्वेश्चन आपको, चाहे वो करंट अपडेटेड हो, कुछ करंट में कोई आंकड़ा आया हो, वो सारा हम उस ग्रुप में अपडेट कराते हैं। तो वो एक हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन की तैयारी है। तो अगर आपने कहीं भी हम नोट्स नहीं लिए हैं तो आप हमारा नोट्स प्लस ग्रुप दोनों ज्वाइन कर लीजिए। अगर आपने नोट्स ले लिए हैं तो आप हमारा ऑनलाइन सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। मैं दोनों का चार्ज आपको बता देती हूँ। देखिए फ्रेंड, ये पूरा जो जो चीज़ हम करवा रहे हैं ऑनलाइन, ये पूरी उसकी जानकारी है। डेली टॉपिक वाइज टेस्ट है, डेली पीडीएफ है, परिभाषाएं ट्रिक से है, आईसीएमआर रिपोर्ट याद करवा रहे हैं, ग्यारह हज़ार एक प्रश्नों का प्रश्न बैंक फ्री दिया जा रहा है, जो यूट्यूब पर भी मैं करवा रही हूँ ग्यारह हज़ार बैंक प्रश्न बैंकों का। यूट्यूब के जितने वीडियोस रहेंगे उनकी पीडीएफ भी वहीं दी जाती है सारी, और उनका भी टेस्ट ले लिया जाता है। ऐसा ही पीडीएफ आप इकट्ठी कर लो, तो पीडीएफ अगर मैं भेजती हूँ तो अगले दिन उसका टेस्ट भी ले लेती हूँ और एमसीक्यू बीच बीच में भी टेस्ट के बीच में भी कराती रहती हूँ। परीक्षा तक लगभग चालीस हज़ार फैक्ट तैयार कर, हर को टॉपिक का, हर टॉपिक के मैक्सिमम जितने प्रश्न बन सकते हैं सारा हम करवा रहे हैं। गणित के प्रश्नों को भी ट्रिक द्वारा करवा रहे हैं। ये सेवन बुकलेट आपको पहुँचेंगी अगर आप बुक्स भी लेना चाहते हैं। सेवन बुकलेट में एक बुक ये रहेगी तीन हज़ार प्लस एमसीक्यू की, और ये सेवन बुकलेट रहेंगी। इस प्रकार से ये बुक्स आपको मिलेंगी और पूरी सेवन बुकलेट आपकी रहेंगी। इसमें पांच थ्योरी की रहेगी और एक ये ऊपर ये वन लाइनर की बुकलेट रहेगी। तो ये जो हार्ड कॉपी का चार्ज, अगर आप हार्ड भी लेना चाहते हैं, मतलब ये सेवन बुकलेट भी लेना चाहते हैं तो चार्ज चौदह सौ निन्यानवे है, और केवल सॉफ्ट कॉपी लेना चाहते हैं तो सात सौ निन्यानवे। ये पूरा अगर केवल ऑनलाइन पैकेज लेना चाहते हैं तो सात सौ निन्यानवे। इसमें भी आप देखिए इस प्रकार से हम जो आईसीएमआर रिपोर्ट है उसको इस प्रकार से याद करा रहे हैं। सब बड़े बड़े फॉन्ट में करके बच्चों को देते हैं और फिर इनके एमसीक्यू किस रूप में बन सकते हैं कि गर्भवती महिला को थायमिन की कितनी ज़रूरत है, फिर उसको ऑप्शन में देते हैं, जिससे कि ताकि बार बार प्रैक्टिस करने से आपके क्वेश्चन याद हो जाएँ। इस प्रकार के चार्ट द्वारा बहुत सारे टीकाकरण हमने याद करवाए हैं। इस ये मास्लो का जो सिद्धांत है इस प्रकार चार्ट द्वारा करवाया है। ये जिंक की मात्रा हमने इंस्टाग्राम पर भी ये पिक्चर डाला है, आप इंस्टाग्राम पर भी देख सकते हैं। तो आप अगर हमारा ये कोर्स लेना चाहते हैं हार्ड कॉपी का या सॉफ्ट कॉपी का, या आप सेवन बुकलेट मंगाना चाहते हैं, या केवल आप हमारे ग्रुप से जुड़ जुड़ना चाहते हैं, हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन लेना चाहते हैं, तो आज ही मुझे व्हाट्सअप कीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है, किसने कहा कि संचार के माध्यम से एक दूसरे के कार्यों को समझ सकते हैं? किसने ऐसा बोला है? सीनन एवं वीवन ने बोला, साइमन ने बोला, डकर ने बोला या एलन ने बोला? तो ये बोला है डक्कर ने। किसने बोला है? डकर ने। डकर ने बोला है कि संचार के माध्यम से एक दूसरे के कार्यों को समझा जा सकता है। सीनन ने क्या बोला है? टेलीफोनिक मॉडल दिया है सीनन ने, है ना। इसके बाद एलन ने बोला है कि संचार जो है प्रबंधकों प्रबंधकों के लिए एक पुल का काम करता है। संचार जो है वो प्रबंधकों के लिए पुल का काम करता है। ये किसने बोला है? ये एलन ने बोला है। एलन ने बोला है कि संचार एक पुल का काम करता है। सीनन ने टेलीफोनिक मॉडल दिया है और डकर ने क्या बोला है? डकर ने बोला है कि संचार एक दूसरे एक दूसरे के कार्यों, संचार के द्वारा ही एक दूसरे के कार्यों को समझा जाता है। ये किसने बोला है? ये डकर ने बोला है। अगला क्वेश्चन है, ये सारा मैं आपको बता चुकी हूँ। देखो ये बताया है ये क्या क्या है। पारस्परिक संचार क्या होता है? देखो पारस्परिक संचार वो होता है जब आमने सामने बैठकर प्रत्यक्ष रूप से बात की जाती है तो वो पारस्परिक संचार होगा। समूह संचार क्या होता है? एक छोटे समूह के भीतर कोई बातचीत हो रही है तो उसको समूह संचार बोलेंगे। जन संचार क्या होता है? मीडिया के टेली, ये टीवी के द्वारा कोई संचार हो रहा है, प्रिंट मीडिया के द्वारा, न्यूज़पेपर के द्वारा कोई संचार हो रहा है तो उसको जन संचार बोलेंगे। अंतर्व्यक्तिक संचार क्या होता है? स्वयं से बात करना, स्वयं के भीतर झांकना, उसको अंतर्व्यक्तिक संचार बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, ये आपको बताना है कि निम्न संप्रेषण सारणियों में कौन सा कैसा है। जैसे कि ब्लॉगिंग है, ब्लॉगिंग किस प्रकार की साइट है? तो ब्लॉगिंग कैसी साइट है? एक सोशल मीडिया साइट है। ब्लॉगिंग कैसी है? एक सोशल मीडिया साइट है। पत्र पत्रिकाओं की अगर हम बात करें तो पत्र पत्रिका किस प्रकार की साइट है? तो पत्र पत्रिका जो है वो प्रिंट मीडिया है। क्या है? Print media. टेलीविज़न कैसी है? इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से हम कोई चीज़ देख रहे हैं तो वो टेलीविज़न है। संग्रह स्थल जो है वो वर्ल्ड वाइड मीडिया है। तो इस प्रकार से आप इस, इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। ब्लॉगिंग क्या हो गया? सोशल मीडिया हो गया, पत्र पत्रिकाएँ प्रिंट मीडिया हो गया, टेलीविज़न इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो गया और संग्रह स्थल वर्ल्ड वाइड मीडिया हो गया। ये इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। आशा है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Okay friends, thank you.